Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो कैसे हो यार आप सब? चैंपियनशिप लीग का मैच हो रहा है फुलहाम वर्सेस स्वेंसी सिटी के बीच। पाँच घंटे पचास मिनट बाद, ऑलमोस्ट छः घंटे बाद मैच है। ओपन आएगा अगर मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है, अभी श्योर नहीं हूँ, बट एक मैच ओपन देना है यार। मैं ना लोगों के साथ ऐसे नहीं करता कि मैं झूठ नहीं बोलता भाई, अगर ओपन आएगा देन आएगा, अगर बोल दिया तो। बात करें, ये इसका लिंक है इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे TELEGRAM CHANNEL का। Be aware from another fake channels from my name, तभी मैं लिंक नीचे देता हूँ कि आप किसी अनदर फेक चैनल में ना जुड़ जाएं मेरे नाम के, ठीक है, आप लोगों की सहूलियत के लिए। और गाइज हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ता हूँ मैं आगे, अब चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं इस मैच की। Then I want to tell कि फुलहाम टीम, फुलहाम FUL, इस लीग के अंदर ऑलमोस्ट 24 से 25 टीमें खेलती हैं, ठीक है, 24 से 25 टीम्स खेलती हैं इस लीग के अंदर, जिसमें फुलहाम फर्स्ट नंबर पे है। सैल्यूट टू हिज पावर, मतलब इस टीम की पावर को सैल्यूट करता हूं मैं कि 25 टीम्स को, 25 टीम्स के करंट फॉर्मेशन में अच्छा होने पे अगर आप व-, अगर आप रैंकिंग में फर्स्ट हो, अगर आप पूरे सीजन में 84 गोल्स कर चुके हो, मैक्सिमम मैचेस जीत चुके हो, तो इससे बढ़िया बात और कहा और क्या होगी। मतलब फुलहाम को तो मैं मानता हूँ। एंड स्वेंसी सिटी की बात करें, स्वेंसी सिटी अच्छी टीम है, लेकिन एज कंपेयर टू फुलहाम उतनी बेस्ट नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गोलकीपर की। I was trying Ben Hamer, Ben Hamer को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। पिछले मैच में HUL के खिलाफ हुआ फ्लॉप, मैंने कहा ही था मत लेना, पहले ही बोल दिया था, फिर भी लोग जिद के पीछे पड़ जाते हैं एक ही चीज़ के कि हम गोलकीपिंग में सेव जाते हैं, सेव जाते हैं, वही चेंज आपको बिगाड़ जाते हैं, ठीक है, सही बात है भाई, क्लियरली इसलिए बोल रहा हूँ कि बाद में आप सोचो कि क्या हो गया, क्योंकि मैं तो आपको बोलता हूँ कि कब प्लेयर लेना कब नहीं लेना। पिछले मैच में नहीं लेने को बोला था, आप लोगों ने लिया, अब आज लेने को बोल रहा हूँ, आज भी कई लोग ड्रॉप कर देंगे, वो आप पे डिपेंड है, लेकिन मैं आपको राय दूंगा मत करो यार, समझो। आगे से बात करें टी रियम की। टी रियम ना बहुत वेल प्लेयर है, मैं आपको एक सही बताता हूँ, यहाँ पे ना दो प्लेयर्स मेरी नज़र में है, एक रियम और एक रॉबिन्सन। इन दोनों को मैं काफ़ी बड़ा प्लेयर मानता हूँ, मैं अपनी नज़रों में साफ बता रहा हूँ, मैं इनको एक वेल, वेल प्लेड प्लेयर मानता हूँ कि हाँ इनको खेलना आता है, आता सबको है, लेकिन खेलने का एक ढंग, एक तरीका, एक लिमिट, वो बहुत अच्छी है इन दोनों प्लेयर्स की। देन रॉबिन्सन तो नेक्स्ट लेवल है। और आगे से बात करें कैनी की, कैनी मेरे को उतना बेस्ट नहीं लगता, बट टीम में है। और यहाँ तक कि एन विलियम्स, कई लोग मुझसे पूछ रहे थे भाई लिवरपूल का एल विलियम्स कहाँ, एन विलियम्स कहाँ गया, तो आपके सामने है, वो फुलहाम टीम में चला गया। एंड आज शायद चांस मिले, मिले इसको। बाकी आगे से अभी मैं तब तक के लिए ले रहा हूँ टॉसिन को, टॉसिन को मैं टीम में लूंगा एज अ फोर्थ डिफेंडर। अगर कोई और डिफेंडर खेलता है तो ये मैच उतना बेस्ट नहीं रहेगा, मैं चाहता हूँ चार ही डिफेंडर्स खेलें फुलहाम के। आगे से बात करें विल्सन की, I want to tell Harry Wilson एक शुरू से ये मिडफील्डर रहा है, बीच में स्ट्राइकिंग करता था। हाँ मुझे पता है कई लोग मुझसे पूछेंगे कि नहीं भाई पहले तो स्ट्राइकर था। हाँ अगर आप मुझसे पूछ रहे हो तो आप बिल्कुल सही हो, पहले स्ट्राइकिंग करता था, लेकिन मिडफील्डिंग ये इसको मतलब एक बोलते हैं ना कि भाई अब मैं आपसे पूछूं भाई रोनाल्डो क्या है, आप बोलोगे स्ट्राइकर, तो वैसे ही अगर आप मुझसे पूछोगे कि विल्सन क्या है तो मैं मिडफील्डर ही बोलूँगा, भले ही वो स्ट्राइकिंग करे।
समझ रहे हो। एंड नोचेम की बात करें, यहाँ पे लूंगा ओलिवियर नचैम को। पिछले मैच के अंदर एच यू एल के खिलाफ बड़ा ज़बरदस्त गोल करने की ट्राई की थी, बट वो मैच में सब्स्टिट्यूशन था। तो मैं ये बोलूँगा कि अगर क्रेडिट बचते हो तो बचा लेना, ड्रॉप करना है कर सकते हो, बट ट्राई अच्छी करता है यार, तभी मैंने किया नहीं। Cabano, Cabano is a striker, it's not a midfielder. ये पता नहीं इन्होंने क्यों डाला हुआ मिडफील्डिंग, मेरे तो समझ से बाहर है, क्योंकि मैं आपको सही बोलूँ तो मैंने तो फैबियो को भी लेना था। फैबियो बहुत ज़बरदस्त खेलता है, कार्वेलो फैबियो लेने का मन है, मेरे को पता भी है अच्छा खेलता है। देखो अपने मुंह से बोल रहा हूँ लेकिन टीम में नहीं ले पा रहा। कई बार मैं ऐसी ऐसी फंसता हूँ, मतलब मैं लेना भी चाह रहा हूँ और नहीं ले रहा। अब खुद समझो मेरी परेशानी को, इसलिए मैं कैबेनो को लूँगा, क्योंकि कैबेनो ने as compare to F Carvalho उनसे ज़्यादा गोल किए हैं। मानता हूँ गोल कार्वेलो भी करता है, लेकिन एज़ कंपेयर थोड़े ज़्यादा किए हैं। एंड आगे से बात करें एक प्लेयर के बारे में और बताना है, Christie, Christie secondary penalty taker है, अपनी टीम के लिए कई बार पेनल्टी ली है, that's why I am taking this player in my team. And आगे से बात करें मिट्रोविक की, मिट्रोविक सबका कैप्टन होगा, रख सकते हो, पेनल्टी टेकर है, लेकिन हर बार पेनल्टी नहीं आती, तो उस बात से आप डरना मत। अगर जो लोग पेनल्टी को ज़्यादा महत्व दे रहे हैं तो मत देना भाई, क्योंकि पेनल्टी हर बार नहीं आती, कई बार पेनल्टी वाले हारते भी हैं और कई बार जीतते भी हैं। और आ, आगे से बात करें मिशेल की, मिशेल की हुई वापसी, मिशेल ने की hattrick in his last match, hattrick नहीं दो गोल किए थे, हैट्रिक नहीं दो गोल, ठीक है। और आगे से बात करें कैप्टन है मिट्रोविक, वाइस कैप्टन है विल्सन, और ये है रिस्की, आपको साफ बता रहा हूँ भाई, हाँ ये रिस्की है। कोई आपको ढंग का माइंडेड पर्सन टकरेगा तो शायद वो कैप्टन विल्सन को रखे, वाइस कैप्टन मिट्रोविक को। तो अभी भी आप चेंज करोगे तो मैं आपको एक राय देता हूँ कि विल्सन के साथ आप कैप्टन रख जाओ, वाइस कैप्टन मिट्रोविक को रखो, ये कॉम्बिनेशन ज़्यादा अच्छा है, ये आपको क्लैश होने से बचाएगा और सामने वाली टी ओपोनेंट के खिलाफ जीत हासिल करने के लिए आसान होगा। मैं इसी कॉम्बिनेशन के साथ जाने वाला हूँ। जिन्होंने सेफ जाना है वो पहले कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हैं, जिन्होंने रिस्क लेना है then they can go with my team. तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।